तीन चार ही दिन हुए, इन्होंने सबने आग्रह किया कि आप चेयरमैनशिप का स्वीकार करो। मैं इतना ही कहूंगा, मुझे कोई पद की लालसा नहीं। ये कोई पद ऐसा नहीं कि जिसको लाल बत्ती की गाड़ी है, कोई नहीं है। और आज मैं जबान देता हूं, भविष्य में जब भी मुझे लाल बत्ती मिलेगी तो सबसे पहले उस लाल बत्ती की गाड़ी में राम कदम नहीं बैठेगा, स्पॉट बॉय बैठेगा। वो भी कॉलर टाइट करके बोलेगा, इसकी मां का लाल बत्ती गाड़ी है, बोल राम कदम की है। अभी ये भाषा में उसकी भाषा में बोल रहा हूं, ये मेरी भाषा नहीं है। <laughs> वो भी कभी कभी कभार सोचता होगा, यार लाल बत्ती गाड़ी में सारे लोग घूमते हैं, मैं कब बैठूंगा? मैं बैठूंगा उसके अंत में। मुझे कोई चेयरमैन पद की लालसा नहीं, मुझे कोई पद की लालसा नहीं। मैं आज यहां पर सिर्फ और सिर्फ इसलिए आया हूं कि भविष्य में तुम्हारे बेटे का, भविष्य में तुम्हारी बेटी का बड़े से बड़े कॉलेज में एडमिशन करने की बात आई हो तो पैसे के लिए एडमिशन नहीं हो रहा है, ऐसी नौबत तुम्हारे में नहीं आए, इसलिए मैं यहां आया हूं। मैं सपना लेकर चलता हूं। अमेरिका में फिल्म की शूटिंग होती है, लंदन में फिल्म की शूटिंग होती है, स्विट्जरलैंड में फिल्म की शूटिंग होती है। वहां के प्रोड्यूसर को भी लगना चाहिए, चलो मुंबई जाओ, वहां पे जाके शूटिंग करते हैं, हमारे बच्चों को काम मिलना चाहिए, इसलिए मैं यहां पर आया हूं। मैं कह रहा हूं, सच कह रहा हूं, क्या इसी फोकट की ताली बजा रहे हो? ध्यान में रखना, तुम्हारे अड़ोस पड़ोस में मेरे दो चार लोग बैठे हुए हैं।
हेलो हेलो, मैं इस सच्चाई को जानने के लिए सभी मेंबरों से अनुरोध करता हूं कि अगर इसमें सच्चाई है तो अपनी जगह पे खड़े होकर इस सच्चाई को जाहिर करें। धन्यवाद।
ज-, जब कोई, अरे अरे नहीं, अरे क्या नहीं नहीं, मैं विनम्रता से आपका प्रेम स्वीकार करता हूं, पर मुझे यह भी पता है जब कोई खड़ा हो जाता है तो उसका थोड़ा सा अर्थ यह भी निकलता है, राम कदम जी बहुत हो गया भाषण, अब चलो। पद की लालसा नहीं आया हूं इसलिए कि तुमको सबको मैं एकजुट करना चाहता हूं, दो भाइयों में मैं झगड़े नहीं चाहता।
सच बात है, दो भाइयों में झगड़े नहीं चाहता। ये कोर्ट कचहरी, ये बाकी सारी जो चीजें चल रही हैं, ये सारी चीजों का कहीं ना कहीं एक अच्छा, अच्छे से बैठ करके समझौता हो, एक रास्ता निकले, इस प्रकार की मेरी मंशा है। कोई यूनियन का Chairman पद, कोई अशोक, अशोक चक्र या पद्मश्री वगैरह, ऐसा कोई पद नहीं है। और इंसान को ये सारे पद मिलते हैं, किस लिए मिलते हैं? दुआएं लेने के लिए मिलते हैं। जरा सोचो, जब सुबह जब आंखें खुलती है और शाम को नींद के लिए जब आंखें बंद होती है, किसी ने सोचा है आज मेरे जीवन का आखिरी दिन है या और कल का दिन मैं देख पाऊंगा? किसी को नहीं पता। अगर कुछ सपना रखना है तो इतना ही रखना चाहिए कि आज भगवान ने मुझे नया दिन दिया, रात को आंखें बंद होने के पहले मैं कम से कम 200, 500, 1000 लोगों की दुआएं लेकर के सो जाऊं। इस प्रकार का सपना होना चाहिए। मुझे मेरे माँ-बाप के आशीर्वाद है और मेरे माँ-बाप 80,000 से अधिक है, क्योंकि 80,000 से अधिक लोगों को मैं काशी अजमेर की यात्रा मैंने कराई है। और उसी आशीर्वाद को सामने रख करके कहता हूं, मेरे मन में कोई खोट नहीं। मैं राजनीति में हूं पर राजनीति से ऊपर हूं। कुछ लोगों को लगता होगा अब यूनियन में पॉलिटिशियन आ गए, साले ऐसे भी चोर लोग होते, क्यों लाया उनको? अरे मोदी जी की तरफ देखो, ना उनका आगे कोई ना पीछे कोई, पूरा का पूरा जीवन उस व्यक्ति का राष्ट्र के लिए समर्पित है। मैं यहां पर आया हूं तुम्हारे हितों के लिए आया हूं। मैं यहां पर आया हूं ये आपसी समझौते के लिए आया हूं। मैं यहां पे आया हूं तुम्हारे जीवन का स्तर, तुम्हारे काम करने का स्तर, तुमको जो मिलता है न्याय, उन सब में बढ़ोतरी करने के लिए आया हूं। बाकी मेरी व्यक्तिगत कोई भी लालसा नहीं। <coughs> यहां पर केवल आज इतना ही कहूंगा, मुझे पता नहीं दोपहर से कौन-कौन से कार्यक्रम हुए। दीदी आप बोले कि नहीं कुछ?